हे दोस्तों, कैसे मैं अपने नॉनस्टिक चिपचिपे बर्तनों को और उनके पीछे का जो सिल्वर एरिया होता है उसको साफ़ रखती हूँ। तो चलिए वीडियो में यही सब मैं आज शेयर करने वाली हूँ। हेलो दोस्तों, स्वागत करती हूँ मैं आप सबका अपनी एक और नई वीडियो में। तो चलिए आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ कि नॉनस्टिक बर्तनों की मैं सफाई कैसे करती हूँ और हमारे मन में बहुत सारे सवाल होते हैं कि इन बर्तनों की सफाई कैसे करें, क्योंकि इनके लिए थोड़ा सा हमें रहता है कि इनमें मतलब इनकी सफाई का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। तो अगर थोड़ी सी टिप्स और ट्रिक्स के साथ की जाए तो कुछ भी मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये पैन ले लिया है, इसमें मैंने थोड़ी देर पहले ही कुछ बनाया था तो जो कि सारा चिपक गया है और ऑयल भी लगा है। तो मैंने इस पर गैस पे चढ़ा के इसमें एक गिलास गर्म पानी और ये देखिए एक ढक्कन विनेगर डाल दिया है। और अब मैंने इसमें जो हमारा डिशवॉशर होता है थोड़ा सा वो डाल दिया है और अब मैं इसको अच्छे से बॉयल आने दूँगी इसमें। और इस इतने से ही हमारी जो ये चिकनाई होगी इससे ये सारी हमारी निकल जाएगी और हमें ना तो इसको ज़्यादा रगड़ने की, घिसने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इनका साथ हमें रहता है। नॉनस्टिक बर्तन को हम ज़्यादा रगड़ नहीं सकते हैं, जो हमारा तार वाला जूना होता है उससे तो हम बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि इनकी जो कोटिंग होती है ना नॉनस्टिक की, वो निकलने की, ख़राब होने का डर रहता है। और जितना मज़ा हमें इन बर्तनों को यूज़ करने में आता है दोस्तों, तो उतना ही थोड़ा सा हमें इनकी जो साफ़ सफाई का होता है वो ज़्यादा ही मतलब सुरक्षित तरीके से करनी होती है। और ये देखिए मैं बहुत ही आसान तरीका आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो चलिए ये पानी हमारा गर्म हो चुका है और यहाँ पे देखिए आप ज़्यादा आधे से ज़्यादा चिकनाई तो पूरी निकल चुकी है और यहाँ पे मैंने कुछ भी नहीं लिया, बस उस पानी को दूसरी कटोरी में ट्रांसफ़र कर दिया है। और अपना जो ये होता है स्कॉच ब्राइट, ये लेके इससे जो है मैं इसको साफ़ कर रही हूँ। और ये चिकनाई आप देख सकते हैं कि बिल्कुल अपनी निकल चुकी है। और अगर क्योंकि इनमें ऐसा होता है ना कि धीरे जब हम शुरू शुरू में इसमें खाना बनाते हैं तब तो, लेकिन धीरे धीरे जब हम इनमें बनाने लगते हैं ना, अगर हम इनकी सफाई का अच्छे से ध्यान नहीं रखेंगे रेगुलर में, तो फिर ये इन पे जो है चिकनाई चिपकने लगती है। और ये देखिए इनके जो पीछे का सिल्वर का एरिया होता है ना, ये भी बहुत ज़्यादा गंदा होता है। यहाँ पे जैसे ऑयल वगैरह कुछ भी जमा हो जाता है, तो इसके लिए क्या करना है, इसके लिए लेना है, ये लिया है मैंने खाने वाला जो सोडा होता है ना, वो वो लिया है, उसको मैंने इसमें पूरा फैला दिया है। और अब ले लिया है आधा कटा हुआ नींबू, तो इसको भी मैं इसमें निचोड़ दूँगी अच्छे से। और नींबू को अभी फेंकना नहीं है, नींबू का काम अभी ख़त्म नहीं हुआ है, इसको मैं बाद में बताऊंगी कि किस लिए इस्तेमाल करना है। तो चलिए नींबू भी इसमें डाल लेते हैं। और अब इसमें डालेंगे हम विनेगर। तो एक ढक्कन के करीब मैं इसमें जो है विनेगर भी डाल दूँगी। तो अगर आपका जो नॉनस्टिक का बर्तन है वो ज़्यादा गंदा हो रहा है, मेरा ज़्यादा गंदा नहीं है क्योंकि मैं डेली करती रहती हूँ साफ़, जैसे ही गंदा होता है तो उसके लिए भी बताऊंगी मैं आपको। तो और यहाँ पे डाल दिया है मैंने डिशवॉशर। तो डिश वॉशर डाल लो या फिर अपना जो भी कोई भी वॉशिंग पाउडर वगैरह डाल लो। और इसको जो है अगर आपका ज़्यादा गंदा है तो इसको 10 मिनट आप ऐसे ही सारे पे फैला के इसको छोड़ दीजिए 10 मिनट तक। तो जो आपकी जो गंदगी होगी यहाँ पे चिकनाई वगैरह जो भी मैल जमा होगा तेल वेल का, वो जो है हल्का पड़ जाएगा, वो छूटने लगेगा। और उसके बाद आप ये वाला जो अपना होता है स्क्रब, इससे आप साफ़ कर सकते हैं। इसमें मतलब ज़्यादा रगड़ने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और एकदम साफ़ आपकी पीछे का जो सिल्वर एरिया होता है वो साफ़ हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने ज़्यादा भी नहीं रगड़ा है और ये देखिए एकदम साफ़ हो गया है। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरीके से ये साफ़ होगा। बहुत अच्छे से ये साफ़ हो जाता है। और नॉनस्टिक बर्तनों में थोड़ा सा यही रहता है हमें कि मतलब थोड़ा इनकी सफाई का रहता है। और यहाँ पे जो किनारे पे जो देखिए हैंडल पे यहाँ पे भी जमा हो रखा है, तेल वेल का जो भी था वो जमा हो रखा है। तो ये भी देखिए कितनी आसानी से निकल रहा है। तो इसको भी मैं साफ़ कर लूँगी। और ये देखिए एकदम साफ़ हो चुका है। और लास्ट में जो हमने नींबू निचोड़ा था उसको भी आप ऐसे इस पर घिस दीजिए, तो इससे जो है चमक जो है बरकरार रहेगी और ये बहुत ही आपका बर्तन चमकने लगेगा। ये देखिए, तो अब बस इसको धो लेंगे और अभी धो के मैं आपको दिखाऊंगी कि ये किस तरीके से साफ़ हो चुका है। और ये देखिए हैंडल भी इसके चमक गए हैं और पीछे वाला जो एरिया है वो भी एकदम चमक गया है। तो इस तरीके से हम अपने नॉनस्टिक बर्तनों की सफाई रख सक कर सकते हैं। और इन पे ज़्यादा चिपचिपा जमा मत होने दीजिए, हाथों हाथ इसको रोज़ के रोज़ जैसे इस्तेमाल करते हैं ना, करते रहिए। तो वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।